हेलो दोस्तों दोस्तों त्योहारों पे जब भी आपको अपना घर सजाना होता है तो ऐसी चीज़ें बहुत ही डेकोरेट करती है आपके घर को और बहुत अच्छी भी लगती है, लेकिन ये कॉस्टली मिलती है तो हम कई बार ख़रीद भी नहीं पाते। इसको हम घर पे बनाएँगे। तो यहाँ मैंने नेट लिया है, नेट थोड़ा सिंथेटिक है और इसलिए साइन भी कर रहा है और ये जो मेरा दूसरा कपड़ा है ये थोड़ा सा मिसमैच हो गया चलो कोई बात नहीं, अब इसी से काम चलाएँगे। तो यहाँ मैंने सिक्सटीन इंच का cushion तैयार करना है तो मैंने सेवनटीन सेवनटीन इंच का ये स्क्वायर कट कर लिया है, यानी कि एक सेवनटीन दूसरी भी सेवनटीन, तो दूसरी साइड। अब मैंने क्या किया, एटीन इंच का इसका नीचे का पार्ट कट किया है क्योंकि वो एक इंच एक्स्ट्रा हमें चाहिए। सबसे पहले मैंने एक कपड़ा लिया और इसके नीचे मैंने फोम लगा दिया। अगर आपके पास फोम सीट नहीं है तो आप यहाँ मोटा अस्तर ले सकते हैं। मोटा अस्तर भी आपका वही काम करेगा जो कि ये फोम करने वाली है। इससे क्या होता है, एक लुक अच्छा आता है और दूसरा फिनिशिंग भी बहुत सुंदर आती है। अब मैंने ये अस्तर लिया, सबसे पहले अस्तर को लगाएंगे, उसके बाद हम लगाएंगे फोम सीट और उसके बाद अपना ये कपड़ा लगाएंगे जिस पे हमें काम करना है। इस कपड़े के ऊपर आप या तो क्रॉस में या फिर ऐसे प्लस का एक दो सिलाई लगा दें जिससे कि ये फोम हिले नहीं, ना ही अस्तर हिले और जो हम design दे वो अपना प्रॉपर बैठ जाए। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है, प्लस का साइन बना दिया, सेंटर हमारा इससे हम बन गया है बीच में। अब हम अपनी नेट लेंगे और नेट आपको कितनी लेनी है, जैसे कि हमारी एक साइड थी सेवनटीन इंच तो उसका डबल ले लेंगे, यानी कि थर्टी फोर इंच। अब ये है हमारा तेईस, यहाँ भी हम एक इंच एक्स्ट्रा कर देंगे तो ये हम चौबीस इंच ले लेंगे। तो यानी कि एक साइड से हमें चौंतीस, ये हमारा डबल है तो मैंने सत्रह ले रखा है, ये चौंतीस हो जाएगा और यहाँ से हम चौबीस इंच कट कर लेंगे क्योंकि हमें क्रॉस में आगे आपको पता चलेगा कि क्रॉस में जब design डालना होता है तो एक इंच एक्स्ट्रा ही लग जाता है। अगर एक्स्ट्रा ना भी लगे तब भी क्या होता है कि अगर हमारा फालतू होगा तो कट जाएगा, अगर कम रह जाएगा तो दोस्तों हमारा design ख़राब हो जाएगा। तो हमेशा इतना आधा एक इंच का मार्जिन हमेशा रख के चलें और बिगिनर है तो पक्का रख के चलें दोस्तों। अब हम क्या करेंगे, देखिए ये हमारी एक साइड थी जो कि हमने सेवनटीन इंच कट की थी और ये हमने नेट ली थी थर्टी फोर इंच। अब हमें design डालना है। सेंटर वाली सिलाई हमने लगी लगाई हुई है तो जहाँ तक आधे तक आपने मशीन की तरफ प्लेटें डालनी है और आधे से आपने अपनी तरफ प्लेटें डालनी है, यानी कि आधी प्लेटें डलेंगी मशीन की तरफ करके और आधी प्लेटें डलेंगी हमारी खुद की तरफ करके। ये देखिए जैसे मैं डाल रही हूँ, ये देखिए हमने डाल लिए हैं प्लेट, एक साइड हमने डाली है, बाकी साइड ओपन है अभी हमारी। जैसे कि अभी मैं ये कपड़ा उठा के आपको दिखाऊंगी तो पता चल जाएगा। अब हमें क्या करना है, एक कॉर्नर से देखिए इस कॉर्नर से जो सेंटर का था सिलाई लगी थी यहाँ पर, तो इस सेंटर तक हमने ऐसे सिलाई लगानी है। इसके लिए आप कोई लेस यूज कर सकते हो, नहीं लेस है तो ऐसे भी लगा सकते हो। इस अच्छा easy करने के लिए मैंने क्या किया, क्रॉस में मैंने ना मार्क कर लिया है ताकि जब हम अपना नेट यूज़ करें तो हमारी सिलाई जो है वो प्रॉपर आ पाए। अब इस तरीके से जो हमने मार्क किया है इसके ऊपर आपने मशीन चलानी है और साथ साथ में आप लेस का यूज़ करें। अगर आपको कंफर्टेबल फील नहीं हो रहा तो आप ऐसे करें कि पहले आप अपनी नेट की सिलाई लगा दें और बाद में लेस लगाएं।
और ये देखिए दोस्तों, लग रहा है ना मस्त। इस तरीके से हमने, हमारी एक साइड लग गई है। अब हमने क्या करना है, अब इसी तरीके से जैसे हमने ये लगाई है ना सिलाई, इसी तरीके से आपने दूसरी तरफ लगा लेनी है। एक कॉर्नर से लेंगे, एक कॉर्नर सबसे ज़्यादा आपको ध्यान रखना है कि आपने नेट को खींचना नहीं है, कहीं भी आप नेट को खींचेंगे नहीं। तो अगर आपको अपने घर के लिए ऐसी चीज़ें पसंद है तो आप हमेशा इस तरीके से इनको घर पे ही बनाएं। बहुत अच्छे अच्छे design मैंने डाले हुए हैं। इससे सबसे बड़ा फ़ायदा यही रहता है कि आप खुश रहते हो, फालतू की बातें नहीं सोचते हो, आपको बहुत खुशी देती है ये चीज़ें, क्योंकि ये आपने अपने हाथों से बनाई होती है। तो इस तरीके से हमने दूसरी तरफ भी अपनी लेस लगा ली है, नेट हमारी लग गई है। अब देखिए आपको करना क्या है, जैसे हमने इसको दोनों तरफ हमारी सिलाई लेस लगने के बाद अब हमने जहाँ जिस साइड सिलाई लगाई थी, एक साइड हमारी अभी भी ओपन है, तो जहाँ से हमने सिलाई लगाई थी बस यहाँ से आप अपने नेट को अरेंज करिए एक फ्लावर की शेप देते हुए, यानी कि इन चुंटों को आपने सेंटर में इकट्ठा करना है जैसे मैं कर रही हूँ। अब ये देखिए, बस ध्यान रखना है आपने नेट को खींचना नहीं है, इसको लूज छोड़ दे। जहाँ से आपको लग रहा है ना कि यहाँ से खींचा हुआ है, अगर आपने खींच के लगाया ना दोस्तों बिल्कुल भी लुक नहीं आएगा। तो ये देखिए मैंने सेंटर में इसको इकट्ठा कर लिया। इस साइड में एक साइड जहाँ से सिलाई नहीं लगी है, फालतू का है, उसको इस साइड निकलने दे। अब हमने इसको एक अच्छे से अरेंज कर लिया है और यहाँ हम सुई और धागे की मदद से इसको यहाँ स्टिच कर देंगे ताकि हमारा जो design है वो यहाँ पे पूरा फिक्स हो जाए और ये नेट जो है आगे पीछे ना हो। तो ये देखिए हमारा पूरी तरीके से अरेंज हो गया है। अब हम इसको यहाँ से सिल देंगे सेंटर से। सेंटर से सिलाई लगाने के बाद दोस्तों अब आप इस पर कुछ भी अटैच कर सकते हो, कोई पैच, फूल, कुछ भी। और दूसरी तरफ भी आपने ऐसे ही सिलाई लगानी है जैसे हमने उस तरफ लगाई थी, यानी कि आधी नेट को मशीन की तरफ प्लेटें डालनी है और आधी नेट से आपने अपनी तरफ प्लेटें डालनी है। जब ये प्लेटें डल जाएंगी तो जो भी हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा उसको हम कट कर देंगे। और ध्यान रहे कि नेट को बिल्कुल लूज छोड़ दें ताकि जो हमारी डिजाइनिंग है वो बहुत अच्छे से आए। और इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि हमारी लेस को पूरी तरह कवर नहीं कर देना है। अब ये देखिए इस तरफ मैंने आधी में ही प्लेटें डाल ली हैं और आधी प्लेटें हम अपनी तरफ करके डालेंगे। इस तरीके के design दोस्तों बहुत अच्छे लगते हैं। सिलाई हमारी लग गई है और एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे। आप कुछ थोड़े थोड़े चेंज करके भी अपने हिसाब से कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई चीज़ नहीं है तो उसको स्किप कर सकते हैं, कोई है तो उसको लगा सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ ये फ्लावर अटैच किया है, आप यहाँ पे स्टोन या लेस कुछ भी लगा सकते हो। ये है हमारा बैक पार्ट। बैक पार्ट में हमने 16 इंच का ये पार्ट अलग कर लेंगे क्योंकि हमें यहाँ पे चैन लगानी है और चैन जो है वो 17 इंच की आपकी होनी चाहिए। अब आप दोनों तरफ से इस तरीके से कपड़े को मोड़ेंगे और चैन लगा देंगे। अब हमने चैन वाला कपड़ा सीधा रखा और उसके ऊपर हमारा design वाला कपड़ा सीधा रखा और चारों तरफ हम इसको सिलाई लगा देंगे। जहां आपका नेट, सॉरी, जहां आपकी चैन लगी है वहां से पक्का ज़रूर कर ले, नहीं तो फिर ये निकल जाती है।
तो इस तरीके से दोस्तों आप बहुत सुंदर सुंदर चीज़ें आप अपने घर पे तैयार कर सकते हो। एक बार आप मेरे चैनल को विजिट ज़रूर करें, बहुत अच्छे अच्छे design आपको देखने को मिलेंगे। ये देखिए दोस्तों हमारा cushion तैयार हो गया है। अब आप इस पे स्टोन वगैरह लगा सकते हैं। जैसे कि मेरे पास जो भी स्टोन थे मैं ये फैब्रिक ग्लू की हेल्प से इनको अटैच कर दूंगी, इससे ये और भी ज़्यादा सुंदर लगेगा। अगर आपके पास कुछ भी है तो इससे आप लगा सकते हैं, कुछ नहीं है तो उसको कम भी कर सकते हैं। और ये देखिए हमारा सुंदर सा cushion बन के तैयार। दोस्तों आप इसमें एक और चेंज कर सकते हो कि आप ये पांचों cushion अलग अलग कलर के तैयार कर सकते हो।